नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी एक नज़र डालेंगे यूपी की खबरों पर फिरोजबाद के मटसेन थाना शेत्र में गुरगाओं से पश्चिप बंगाल जा रही यात्यों से भरी एक डबल डेकर बस अनियंतरित होकर ट्रक से टकरा गई हाथसे में 12 यात्री घायल हो गए घायलों को शिकोहाबाद के अस्पतार में भर्ती कराया गया जहां कुछ यात्यों की हालत गंभीर बनी हुई है बताया जा रहा है कि बस चाला कुनीन की जपकी आने की वज़ह से ही ये हाथसा हुआ है गासेपुर में दो यूवकों पर तावर्तोर फायरिंग की गई दीपक यादव और सर्वेश यादव पर पास ही गाउं के ही एक मनोह यादव ने गोली चला दी दीपक के हाथ में जबकि सर्वेश के पेट में गोली लगी है वही बारनसी ट्रॉमर सेंटर में इलाज के दौरान सर्वेश यादव की मौत हो गई एसपी ने घटने स्तल का जाइसा लिया महु में गौर्ड समाश के लोगों ने कलेक्टरेट परीसर में धरना प्रदर्शन दिया दरसर अनुसूचित जाती प्रमान पत्र बनवाने के लिए जलादिकारी मुर्दबाद के लोगों निनारे भी लगाए सुल्तानपुर में जंगली सुवर के हमले से जहां एक किसान की मौत हो गई वहीं दो अन्य किसान घायल हो गए और एया में बीजेपी नेता को एक महीने के अंदर जान सिवाने की धमकी दी गई पेड़ बीजेपी नेता के तहरी पर आरोपी के खिलाप मुकदमत दर्श कर लिया गया है सदकोत वाली शेत्र के निगड़ा गाउं के रहने वाले बीजेपी नेता भूरे चौबे हैं स्पी के निरुदेशपस अवलाइंस और सोजी की टीम सक्रिय हो गई है मतुरा में पिता ने 11 साल के बच्चे की हत्या करके खुद आत्मत्या कर ली बतादे पिता ने ये कदम गरीबी के चलते उठाया गंगन अगर में मजदूरी करने के बाद एक महीने पहले ही मतुरा आकर चाय की दुकान पर प्रेम पाल काम करता था गटना की सूचना पर पहुंची पुलिस से मतकों के शब को कबसे में लिका पोस्पॉडम के लिए भीज दिया जालोन में हुली के पहले जिला प्रसाश्च ने बड़ी कारवाई करते हुए मिलावच खोरों के खिलाब विशेश अभ्यान चलाया है बिना लाइसेंस के चल रही मावा भटी और दूर डेरी पर छापा मारा गया खादे विभाग ने भारी मात्रों में नकली मावा भी बरामत किया गाजिपूर की सेवराई तहसील के बारगाउं में रहने वाले शेरखा ने 16 सार पहले गोद लिये बच्चे को पहले अच्छी परवरिश दी और अब पूरे हिंदू रीती रिवाश के साथ उसकी शादी करा दी है ये विवाव उन लोगों के लिए आईना है जो सामप्रदाइक सदभाव को बिगाड़े ने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते हैं और एया में घ्रै कलेश के चलते युवक ने फासी लगा कर आत्मत्या कर ली एरवा कटरा थाना शेत्र के नगरिया समाय और गाउं का ये पूरा मामला है वहीं मौके पर पहुंची पोलिस ने शब को कबजे में लेका पोस्पाटम के लिए भेसिया और एया में आने वाले त्योहार और पंचाय चनाफ को लेका पोलिस और आपकारी टीम ने शराब माफ्यों के खिलाब बड़ी कारवाई की 14 भी उक्तों को पोलिस से गिरफतार किया है साथी 115 लीटर कच्ची और 100 लीटर देशी शराब भी बरामत की है जिले के सभी थाना शेत्रों में शराब माफ्यों के खिराब अभ्यान चलाए जा रहा है बरेली से किसान के बेटे ने जब युनिवरस्टी में टॉप किया तो पिता का सीना गर्व से चोड़ा हो गया बेटे की काम्याबी पापिता के खुशी का ठिकाना नहीं रहा बिजली का बिल जमा करने के लिए उब भोकताओं को लंबी लाइन में नहीं लगना पड़ेगा कोटेदार ही आपका बिल इपास मशीन से जमा कर रसीत दे देगा उतरप्रदेश सरकार में कैविनेट मंतरी अनिल राजबर का सुभासपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजबर पर बड़ा आरोप है दरसल पंचायश चुनाव का फॉर्म भरने के लिए 50,000 रुपे की मांग की थी बरेली में आवारासान मुसीबत बन चुका है ताज़ा मामला बारादरी थाना श्वेत्र का है जहांसान के हमले से बज़र्ग गंभी रूप से खायल हो गया वहीं नवाब गंज में भी एक आवारासान के हमले से एक बज़र्ग महिला खायल हुई है वैश्विक महमारी कोरोना काल के बाद मुश्किलों से जूच रहे लोग खुली और सब्बे रात पर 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 भूके ना रहें इसलिए एक समास सेवी ने सरानिय पहल को सफल बनाया है कानपुर्देहाद के सिकंद्रा तैसील में आने वाले जमूरा गाउं के समास सेवी रवी कटियार के नेतरुत में शाररिक दूरी का पालन करते हुए जोरत मंदों को पांच किलो ग्राम शक कर वितरुत की गई यूपी के पेले भी जनपत के अमरिया ब्लॉक के सकोला गाउं में 15、 15 उनाव के अरक्षन में जनसख्या में फिर बदल करने का आरोप लगाया गया है जिसको लेकर जिलाधिकारी पुलकित खरे से मामले में लिखिश शिकायत की गई है जिलाधिकारी ने मामले की जाच कराने के आदेश चारी कर दिये है यूपी की खबरों में बस इतना ही लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुरे रहने के लिए आप देखते रहें न्यूस वाल इंडिया